ये बहुत ही अच्छे से गोल्डन हो गई है। अब हम इसको निकाल लेंगे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं kacche kele ki puri. इसको हम स्पेशली व्रत के लिए बना रहे हैं, पर ये इतनी टेस्टी बनती है कि इसे आप कभी भी चाय, चटनी या दही के साथ बनाकर खिला सकते हैं। तो फिर चलिए शुरू करते हैं कच्चे केले की पूड़ी बनाना। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अब चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। कच्चे केले की पूड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं दो कच्चे केले। सबसे पहले हम इन्हें कुकर में डालकर तीन विसिल आने तक बॉईल करेंगे। ये केले हमारे बॉईल हो गए हैं और ये ठंडे भी हो गए हैं। अब हम इन्हें छिलका उतार कर अच्छे से मैश करेंगे। ये केले के छिलके मैंने उतार दिए हैं। अब हम इन्हें एक बाउल में डालकर एक अच्छे मैशर से मैश करेंगे। इन केलों को मैंने ज्यादा उबाला है, इसे पूड़ी बनाते समय ये फटेंगे नहीं और इनमें लम्स भी नहीं रहेंगे। ये केले अच्छे से मैश हो गए हैं। अब हम इसमें मिलाएंगे कुट्टू का आटा, नमक स्वादानुसार। ये मैंने व्रत में खाने वाला नमक लिया है, हम सेंधा नमक यूज कर रहे हैं। साथ में डालेंगे लाल मिर्ची स्वाद के अनुसार। अगर आप ये नहीं खाते हैं तो आप ये स्किप भी कर सकते हैं, इसकी जगह काली मिर्ची भी डाल सकते हैं। और साथ में मिलाएंगे बारीक कटा हुआ धनिया। अब इन सभी को हाथों से हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसका हमें एक पूड़ी जैसा टाइट डो तैयार करना है। ये एक टाइट डो बनके तैयार हो गया है। इसमें मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं मिक्स किया है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसकी पूड़ी बनाएंगे। लगभग 10 मिनट हो गए हैं, हम डो को चेक कर लेते हैं। ये डो अच्छे से सेट हो गया है। इसको हम थोड़ा सा मसलेंगे जिससे ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा। अब हम प्लेटफॉर्म पे थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे और हाथों पे भी लगाएंगे। थोड़ा सा पेड़ा लेंगे हम पूड़ी के साइज का। और इसकी मोटे थिकनेस की एक पूड़ी तैयार करेंगे। इसको हमें ज्यादा पतला नहीं बेलना है।
ये देखिए, ये इतनी मोटी थिकनेस की है ये, इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह पहले हम चार पांच पूड़ियां बना के तैयार कर लेंगे, उसके बाद हम इसको डीप फ्राई करेंगे। जब तक हम पूड़ियों को बेल रहे हैं तब तक हम साथ-साथ तेल गरम करना भी रख देते हैं। ये सभी पूड़ियां हमने बेलकर तैयार कर ली है और तेल भी गरम हो गया है। तो चलिए चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तेल अच्छे से गरम हुआ है या नहीं हुआ है इसको चेक करने के लिए हम छोटा सा एक बॉल डालेंगे। ये देखिए झटपट तल गया है, मतलब तेल हमारा गरम है। अब इसमें हम पूड़ी डालेंगे। इसको थोड़ा-थोड़ा इस तरह से प्रेस करेंगे और इसको एक साइड से सिकने देंगे, उसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छी फूल गई है। अब हम इसको टर्न करेंगे। ये बहुत ही अच्छे से गोल्डन हो गई है। अब हम इसको निकाल लेंगे और इसी तरह से हम दूसरी पूड़ी बन तलेंगे। ये सभी पूड़ी बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए कितनी अच्छी फूली है और बहुत ही अच्छी क्रिस्पी बनी है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.